नमस्कार, आइए देखते हैं हम लोग binary multiplication कैसे होता है। ठीक है, ये नंबर दिया हुआ और ये इसका इसका मल्टीप्लाई करना है। बहुत ध्यान से देखेंगे कैसे होता है। जैसे मान लीजिए वन में ज़ीरो से करना है तो ये हो गया ज़ीरो, ठीक है। फिर वन में वन से करना है, ये हो गया वन, फिर वन में ज़ीरो से, फिर वन में वन से, फिर वन में वन से, ठीक है। फिर यहाँ पे ये कर दिए, फिर वन में ज़ीरो से, वन में ज़ीरो से करेंगे तो फिर ज़ीरो, फिर ये वन, फिर ये ज़ीरो, फिर यहाँ पे वन और यहाँ पे वन हो गया, और फिर ये और ये मल्टीप्लाई। फिर अगर वन से करेंगे तो सेम ही होगा, यहाँ पे ज़ीरो होगा, यहाँ पे वन होगा, फिर यहाँ पे ज़ीरो, फिर यहाँ पे वन, फिर यहाँ पे वन। अब प्रॉब्लम कहाँ पे होता है, ये एडिशन में ही प्रॉब्लम होता है। ये तो सबको पता है कैसे हो जाएगा। इसके बाद इसमें ऐड करते हैं, ये ज़ीरो है तो ये तो ज़ीरो होगा, ठीक है। वन और ज़ीरो ऐड करते हैं वन होगा, ये भी सबको पता है। ज़ीरो और वन ये भी आसान है, वन होता है। प्रॉब्लम यहाँ पे है, वन और वन ऐड करेंगे ज़ीरो होगा और कैरी वन हो जाएगा। ये ज़ीरो और कैरी वन, कैरी वन माने इसमें वन ऐड होगा। लेकिन यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम है, पहले कैरी को साइड करते हैं, पहले वन और वन ऐड करते हैं, तो वन और वन ऐड करेंगे ज़ीरो होगा, उस ज़ीरो में पीछे का कैरी ऐड करेंगे तो ज़ीरो और वन कितना हो जाएगा, वन। अभी इसका भी कैरी बचा हुआ है, ये कैरी इसके पास जाएगा, तो पहले इसको ऐड करेंगे, वन और वन कितना होता है ज़ीरो, और ज़ीरो में ये पीछे का कैरी ऐड कर देंगे तो ज़ीरो और वन कितना हो जाएगा वन। और जब हम इसको ऐड कर रहे थे वन वन ज़ीरो, तो उसका कैरी अभी बचा हुआ कैरी वन, कैरी वन इसमें आ जाएगा, तो फिर वन और वन ऐड करते हैं ज़ीरो, फिर कैरी वन बचा है तो आगे कुछ नहीं है, तो इसलिए वो कैरी भी सामने यहाँ उतर जाएगा। तो इस तरह एडिशन करते वक्त ध्यान में रखेंगे, यहीं पे बच्चे ज़्यादातर मिस्टेक करते हैं, ठीक है। इसको ध्यान से समझेंगे। Thank you.